अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं Crochet World से आपके साथ हाज़िर हूँ। आज इंशाल्लाह मैं अपनी केप शॉल ये कंप्लीट आपसे शेयर करूँगी और इसकी छोटे छोटे पॉइंट पॉइंट्स छोटी छोटी चीज़ें जो मैंने इसमें यूज़ की हैं छोटे छोटे से पॉइंट्स जिससे मेरी ये केप शॉल बहुत अच्छी सी रेडी हो गई है। फिनिशिंग के लिए, नीटनेस के लिए, इसको ब्यूटीफाई करने के लिए हर जो पॉइंट है मैं आपसे आज वो शेयर करूँगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा मैं आपसे साथ साथ ये पॉम पॉम्स शेयर करूँगी कि मैंने ये कैसे बनाए हैं। और फ्लावर्स इस पर एज़ यूजुअल है, जो हम रेगुलर फ्लावर्स बनाते हैं वही फ्लावर्स मैंने इसके लिए यूज़ किए हैं। ये आप देख सकते हैं ये, लेकिन मैंने पफ स्टिच से बनाए हैं। आज इंशाल्लाह मैं अपनी इस वीडियो में आपसे पफ स्टिच का मेथड भी शेयर करूँगी कि पफ स्टिच से हम फ्लावर्स भी कैसे बना सकते हैं। ये इसकी बैक साइड है, लेकिन आपकी मर्ज़ी है, आप जो सी साइड भी यूज़ करना चाहें आप कर सकते हैं। ये इसकी फ्रंट साइड है और इसी तरह से ये दोनों फ्लावर्स मैंने बनाए हैं पफ स्टिच से। ये आपके सामने है, ये फाइव पेटल्स हैं और ये मैंने पीच कलर के साथ बनाए हैं। लेकिन ये वाला जो फ्लावर है टी पिंक सेम है जैसे पफ स्टिच से बनाया है, ये वाला थोड़ा डिफरेंट है। इंशाल्लाह मैं आपसे ये भी शेयर करूँगी अपने कमिंग वीडियोस में। और ये है मैंने बनाया ट्रिपल क्रोशिया से। ट्रिपल क्रोशिया से मैंने ये फ्लावर्स को बनाया, इस फ्लावर के पेटल को बनाया है। इंशाल्लाह मैं आपसे ये भी ज़रूर शेयर करूँगी। ये थोड़ा सा डिफरेंट फ्लावर है, आप आप देख सकते हैं इस और इस इन दोनों फ्लावर्स में थोड़ा सा चेंज है, थोड़ा सा डिफरेंस है। और दोनों की अपनी अपनी प्लेस है, दोनों की अपनी नीटनेस है। और इंशाल्लाह मैं आपसे शेयर करूँगी। मैंने थ्री फोर फ्लावर्स बना के और इस पर अटैच करने हैं आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग। और इसके अलावा मैं आपसे शेयर करूँगी कि मैंने इस पे क्या क्या पॉइंट्स ऐड किए हैं। मैंने ये केप शॉल नेक से शुरू की थी, यानी मैंने टी पिंक कलर से शुरू किया था। लेकिन आपको एक ये कन्फ्यूजन हो रही होगी कि मेरी नेक पे तो पीच कलर भी ऐड है, यानी पीच ऑरेंज सा जो मैंने कलर ऐड किया है उसके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे। और किसी ने अगर मेरा केप शॉल वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा हो, आप काइंडली उसको विज़िट करें। और ये बड़ा इजी सा एक पैटर्न है केप शॉल को बनाने के लिए, simple and easy cape shawl के लिए। और मैंने यहाँ से टी पिंक नेक से यहाँ से स्टार्ट किया था और बॉटम तक वर्क किया था। इसी तरह से आप देख सकते हैं मैंने केप शॉल का स्टार्ट किया और यहाँ बॉटम तक एजिंग तक मैं आई और सेम पैटर्न मैंने यूज़ किया है पूरी केप शॉल में। और टी पिंक कलर मेरे पास, मैं आपको मटेरियल के बारे में भी डिस्कशन करती हूँ कि मैंने कितना मटेरियल इसके लिए यूज़ किया है। और टी पिंक के बाद मेरा आइडिया था कि मैं पीच ऑरेंज कलर ऐड करूँ और मैंने इसकी थोड़ी सी एजिंग ऐड की है इस पर। एजिंग करने के बाद मैंने बॉटम पे अपने प्रीवियस एक वीडियो में आपसे ये शेयर किया था कि आपने आप केप शॉल की एजिंग इस आइडिया से भी कर सकते हैं।
ये आप देख सकते हैं। और उसके बाद मुझे लगा कि मेरी केप शॉल का जो नेक लाइन है वो थोड़ी सी बेबी की एज के अकॉर्डिंग लूज़ है, उसको मैंने थोड़ा सा कम किया, यानी उसमें मैंने पीच कलर ऐड करके उसको थोड़ा सा सूटेबल बनाया। और ये फ्लावर्स आपके सामने हैं। इसके बाद मैंने इसकी नेक लाइन में चेन की डोरी बना के और उसकी एजिंग मैंने पोम पोम से ऐड की। और इस तरह से ये बड़ी अच्छी सी एक मेरी केप शॉल कलर कम्बिनेशन बहुत ही प्यारा सा इसका कलर कम्बिनेशन आपके सामने है। और इसकी एजिंग अगर किसी ने सीखनी है, ये स्टिच सीखना है तो काइंडली आप मेरे पेज पे विज़िट करें और मेरे प्रीवियस वीडियोस देखें। आपको ये केप शॉल का पैटर्न मैंने डिस्क्राइब किया था। और आए अब अपना काम स्टार्ट करते हैं। मैं आपको ये पफ स्टिच के ये पॉम पॉम बनाने सिखाऊंगी और फ्लावर्स के बारे में बताऊंगी कि कैसे मैंने बनाए हैं। और इस केप शॉल के मटेरियल का भी मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने कितना मटेरियल लिया था। जी जैसा कि आप देख रहे हैं मेरी केप शॉल बड़ी प्यारी सी, बड़ा अच्छा सा कलर कम्बिनेशन इसका बना है। और मैंने इसके लिए लिया था फोर मिलीमीटर क्रोशिया हुक ली थी मैंने। Four milli milli four millimetre crochet hook से मैंने अपना वर्क किया था स्टार्ट। और सेम मैंने इस पर दोनों मेरी वूल्स की थिकनेस सेम थी, इसलिए मैंने दोनों पे सेम हुक यूज़ की। और ये वाली मेरी वूल इम्पोर्टेड वूल थी, ये मेरा फुल एक वन फिफ्टी टू हंड्रेड ग्राम का बॉल था, उससे मैंने वर्क किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मेरे लिए एक ही बॉल मेरी रिक्वायरमेंट के लिए सूटेबल रहा और एक ही बॉल से मेरा ये केप शॉल बन गया, क्योंकि ये मेरे पास थ्री टू फोर इयर्स की बेबी गर्ल के लिए मैंने बनाया है और ये बड़ा सूटेबल मेरे लिए मेजरमेंट इसकी बन गई थी। और अब मैं आपसे ये शेयर करूँगी कि हमने ये पॉम पॉम कैसे बनाए हैं। ये मैंने पफ स्टिच से बनाए हैं और आए अपना काम स्टार्ट करते हैं। और पफ स्टिच से मैं आपको बताती हूँ कि हमने सिंपली पफ स्टिच कैसे स्टार्ट करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ली है four millimetre crochet hook, four millimetre की क्रोशिया हुक मैंने ली है और मैं इससे अपना वर्क स्टार्ट करूँगी। और सिंपली मैं अपनी नॉट बनाऊँगी। नॉट बनाने के बाद मैं एज अ सैम्पल मैं आपको पैटर्न शो कर रही हूँ ये वाला। ये मैंने लिया है four five six seven eight nine ten. आपको मैं सिंपल पफ स्टिच बनाना सिखा रही हूँ जो आप किसी बेबी ब्लैंकेट पे, किसी भी पैटर्न, किसी भी चीज़ के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। ये पैटर्न किसी शॉल के लिए, किसी भी चीज़ के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। और इसके लिए मैं क्या करूँगी, मैंने चेन ली है टेन और मैं थर्ड चेन में जाके क्या करूँगी, डबल क्रोशिया की तरह मैं वर्क करूँगी, यानी मैंने अपनी हुक पे एक बल डाल के थर्ड चेन में जाना है और वहाँ से एक हुक लेनी है, वहाँ से एक, इसके बाद मैंने क्या करना है, इन दोनों में से गुजार लेना है। फर्स्ट टू में से मैं गुजार लूँगी और फिर मैं जाऊँगी सेम सेम स्पेस में जाऊँगी और फिर जो मेरे फर्स्ट टू हैं उनमें से गुजार लूँगी। इसी तरह से सेकंड, थर्ड, फोर, फोर भी हमने सेम ऐसे करना है और फाइव। आपकी चॉइस है, आप फाइव टाइम्स करना चाहें, आप सिक्स टाइम करना चाहें, ये आपकी वूल की थिकनेस पे भी डिपेंड करता है कि आपकी वूल कितनी थिक है। अब लास्ट में मैंने क्या करना है, मैंने यार्न लेनी है, यार्न ओवर करना है। यार्न ओवर करने के बाद मैं अपने सारे स्टिचेस में से इसको गुजार लूँगी और इसके बाद मैं क्या करूँगी, एक चेन बना लूँगी। मैंने अपनी सारी स्ट्रैंड में से गुजार लिया है और इसके बाद मैं लूँगी चेन वन। चेन वन लेने के बाद आपकी चॉइस है, आप नेक्स्ट स्टिच में भी अगर वर्क करना चाहें हम नेक्स्ट स्टिच में भी वर्क कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं नेक्स्ट स्टिच में क्या करूँगी, मैं एक डबल क्रोशिया ऐड करूँगी नेक्स्ट स्टिच में और उससे नेक्स्ट स्टिच में मैं फिर से एक पफ स्टिच आपको बनाना सिखाऊंगी। Yarn over, pull up loop, yarn over, pull up loop. इनको अच्छे से मैंने पुल कर लेना है बाहर ताकि मेरे सारे स्ट्रैंड्स इक्वल आए एक दूसरे के। और ये मेरे पास थ्री थ्री हो गए, फोर, इसी तरह से फोर, फाइव। और ये पफ स्टिच को आप काफ़ी जगह पे यूज़ कर सकते हैं, किसी फ़्रॉक के टॉप के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, किसी जैकेट के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ये बबल्स से बनते जाएंगे, ये बबल्स बनते जा रहे हैं। इसके बाद मैंने क्या करना है, मैंने सारे स्ट्रैंड्स में से वूल को पास कर लिया है। उसके बाद मैंने क्या करना है, चेन वन लेनी है। चेन वन लेने के बाद मैंने नेक्स्ट स्टिच में जाके डबल क्रोशिया ऐड करना है और आप देख सकते हैं ये मेरी फ्रंट साइड आ जाएगी, इस पर ये बबल्स ऐड होते जाएंगे। इसी तरह से आप कोई बेबी ब्लैंकेट बनाएंगे तो आपके पास बड़े अच्छे से ये बबल्स बन जाएंगे। लेकिन यहाँ पे मैं अब आपको सेकंड पैटर्न बताऊंगी। ये मैंने आपको बेसिक पफ स्टिच का बताया है, पफ स्टिच कैसे बनाते हैं। पफ स्टिच के लिए आपको मैंने ये मेथड बताया है और मैं आपको नेक्स्ट बताती हूँ कि आपने फ्लावर बनाना हो तो आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं स्लिप स्टिच करूँगी और chain one two three फोर, फाइव। आपकी चॉइस है, अगर आप मैजिक रिंग के थ्रू वर्क करना चाहें तो आप उसके थ्रू वर्क कर सकते हैं। और मैं अपने फर्स्ट चेन में जाके इसको स्लिप स्टिच कर लूँगी, यानी यहाँ पे मेरे पास एक होल बन गया है। अब इस होल में मैं वर्क करूँगी अपने फ्लावर की पेटल्स का। One two three, chain three. Chain three के बाद मैंने क्या करना है, वन, सेम वही पैटर्न जो मैंने आपको प्रीवियसली बताया है, टू टू थ्री फोर। यहाँ पे मैं फोर फोर स्ट्रैंड यूज़ कर रही हूँ और मैं इन सब में से अपनी यार्न को पास कर लूँगी और इसके बाद मैं लूँगी चेन वन। इसी तरह से मैंने क्या करना है, चेन टू, चेन टू लेने के बाद मैं फर्स्ट स्टिच में जाके अपने होल में जाके इसको स्लिप स्टिच कर लूँगी। फिर से मैं लूँगी और मैं आपको साथ साथ ये भी क्लियर करती जाऊँ कि मैंने स्टार्टिंग पे और एंडिंग पे टू टू चेन्स ऐड करनी है, जिससे इसकी शेप इस तरह से अच्छी सी डेवलप होती जाएगी। Chain two, pull up a loop, one two three four, ये मैंने फोर ले लिया है। अब इन फोर में से मैं अपनी वूल को गुजार के इसको चेन टू की हेल्प से बंद कर दूँगी। चेन टू की हेल्प से मैंने इसको बंद किया है और अब मेरे पास जो होल है मेन होल सेंटर में, उससे मैं करूँगी स्लिप स्टिच। इस तरह से मैंने कर दिया है स्लिप स्टिच। तो मेरे पास ये टू पेटल्स बन गई हैं। इसी तरह से हमारी चॉइस है, हमने थ्री थ्री पेटल्स का फ्लावर बनाना है, टू पेटल्स से फोर फाइव, आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग है। यहाँ पे मैंने फाइव बनाया है और इसी मेथड के थ्रू हमने फाइव बना लेने हैं। इसी तरह से जैसे कि आप देख सकते हैं, ये बड़ा अच्छा सा थ्री पेटल्स वाला मेरे पास फ्लावर बन गया है और ये सेम इसी इसी पैटर्न से बनाया है जिस पैटर्न से मैंने ये वाला फ्लावर बनाया था। आप देख सकते हैं इसी पैटर्न से मैंने ये वाला फ्लावर आपको बना के दिखाया है। आपकी चॉइस है, आप फाइव पेटल्स वाला बना लें, थ्री पेटल्स वाला। और आए मैं अब आपसे अपनी डोरी के लिए पफ स्टिच जो मैंने पॉम पॉम बनाए हैं इसका मेथड शेयर करती हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ये सिंपल चेन बना ली है, यानी मैंने सिंपल डोरी बनाई है किसी भी स्वेटर की, कार्डिगन की नेक लाइन में यूज़ करने के लिए, यानी यानी आपकी चॉइस है आप किसी फ्रॉक में किसी भी जगह पे इसको यूज़ करें। मैं यहाँ पे इसको कार्डिगन की नेक लाइन के लिए यूज़ करूँगी। इसके लिए मेरा ये मैंने अपनी चेन को एंड नहीं किया और इसके एंड वाले मैंने चेन में जाके क्या करना है, वन Two three chain three add करनी है और अब मैं इन चेन थ्री पे अपना वर्क करूँगी। चेन थ्री मैंने ऐड कर ली है। चेन थ्री ऐड करने के बाद मैं क्या करूँगी, मेरे पास अब टोटल थ्री चेन्स एक्स्ट्रा हैं जिन पे मैं वर्क करूँगी। अब मेरे पास जो फोर्थ चेन होगी उसमें मैं वर्क करूँगी पफ स्टिच। पफ स्टिच से पॉम पॉम वर्क करूँगी। उसके लिए मैं क्या करूँगी, one two three four stitch में जाना है मैंने। फोर स्टिच में जाके मैंने अपना लूप पुल करना है और इसको अच्छे से बाहर खींच लेना है और फर्स्ट टू में से मैंने अपनी हुक गुजार लेनी है। इसी तरह से मैंने फिर अपनी यार्न ओवर लेनी है और उसी स्टिच में, सेम स्टिच में मैंने जाके वर्क करना है। इसी तरह से मैं पफ स्टिच बनाती जाऊंगी, जिस तरह से मैंने आपको पेटल पेटल के लिए बताया था और सिंपल मैंने आपको जो पफ स्टिच बताया था, इसी तरह से थ्री थ्री मैंने वर्क कर लिए हैं। फोर, आपकी वूल पे भी डिपेंड करता है, वूल की थिकनेस पे। फोर फाइव, ये आप देख सकते हैं मेरे पास फाइव। अब इसके बाद मैं क्या करूँगी, इन सब में गुजार के इनको स्लिप स्टिच करूँगी और chain one two three, chain one slip stitch की चेन, मतलब मैंने टोटल ऑफ थ्री चेन्स यहाँ पे यूज़ की हैं। इसके बाद मैं फिर सेम जाऊँगी, लेकिन अब दिस टाइम मैं वर्क करूँगी। यहाँ पे मेरे पास जो इसके टॉप पे मेरा जो पफ स्टिच है, इसके टॉप पे जो मैंने चेन है उसमें वर्क करूँगी। यानी मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे मेरे पास एक होल डेवलप हो जाएगा, ये वाला होल। अब इस होल में मैंने वर्क करना है। इस होल में जाके मैंने सेम इसी मेथड से पफ स्टिच बनाना है। वन टू थ्री फोर फाइव, इसी मेथड के अकॉर्डिंग हमने फाइव स्टिचेस बना लिए। अब इन सब में से यानी टोटल ऑफ सिक्स मेरे पास लूप लूप्स है मेरी हुक पे। इन सब सिक्स लूप्स में से मैंने अपनी यार्न को गुजार के स्लिप स्टिच करना है वन टाइम, ठीक है। वन टाइम मैंने स्लिप स्टिच किया। अब मैंने क्या करना है, ये मेरा मेन मेथड है जो मैं अब आपको बताऊंगी। ये मेरे पास one two two puff stitch हो गए। अब मैंने क्या करना है, इनको ऐसे बंद करना है और मेरे पास ये एक पॉम पॉम की लुक आ जाएगी आपके सामने है। ये सर्कल सर्कुलर फॉर्म में हो गया है, ये आप देख सकते हैं। ये टू पेटल्स हैं, जब मैं इनको बंद करूँगी तो ये एक पॉम पॉम की लुक दे रहे हैं। और इनको बंद करने के लिए मैं कौन सी जगह यूज़ करूँगी, मैं इस प्लेस में जाऊँगी। ये मेरे पास जो स्टार्टिंग पॉइंट था उसमें जाके इसको मैं स्लिप स्टिच कर दूँगी। और मेरे पास ये बड़ा अच्छा सा एक पॉम पॉम बन गया है, ये आपके सामने है। इसी तरह से आपकी चॉइस है, आपने अगर थ्री ऐड करने हैं, फोर ऐड करने हैं, जितनी आपकी चॉइस है आपने उतने पॉम पॉम ऐड करने हैं। इसी तरह से मैं आपको फिर से बताऊंगी। चेन वन, इसी स्पेस में से हम जितनी मर्ज़ी हमारी चॉइस है हम उतने पॉम पॉम बना सकते हैं। यहाँ पे मैं वन टू थ्री, अब फिर से मैं जाऊंगी इसी स्पेस में, मैं एक सेकंड पॉम पॉम भी आपको बना के दिखाऊंगी। जिस तरह मैंने अपनी केप शॉल में थ्री केप शॉल की डोरी के लिए मैंने थ्री पॉम पॉम बनाए, उसी तरह से मैं आपको बनाती जाती हूँ, दिखाती जाती हूँ साथ साथ। ये आप देख सकते हैं फोर फाइव फाइव, और मैं इसको करूँगी स्लिप स्टिच। स्लिप स्टिच करने के बाद वन टू थ्री, यानी स्लिप स्टिच के साथ मेरे पास थ्री चेन्स होंगी, उसको काउंट करूँगी मैं साथ। वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरह से फाइव। इन सब में से मैं अपनी यार्न ओवर गुजार के स्लिप स्टिच करूँगी। ये जो मेरे पास मेन पॉइंट है, यानी मेन मेरे पास जो होल डेवलप हुआ है, इसके अंदर जाके मैं इसको भी स्लिप स्टिच कर दूँगी। अगर आप ये देखें तो मेरे पास बड़े अच्छे से टू पॉम पॉम्स बन गए हैं। इसी तरह से आपकी चॉइस है, अगर आपने एक और पॉम पॉम ऐड करना हो तो आपकी चॉइस है, आप ऐड कर सकते हैं। इसी तरह से वन टू थ्री चेन्स ली हैं और मैं फिर इसी स्टिच में आके एक और पॉम पॉम का वर्क करूँगी। टू थ्री फोर फाइव, और जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये थ्री पॉम पॉम वाला वाली डोरी रेडी हो गई है। ये आप देख सकते हैं ये बड़ा अच्छा लटकने में ये लुक देगा। जिस तरह कि मैंने अपनी केप शॉल के लिए बनाया था सेम वही पैटर्न मैंने आपको सिखा दिया है। ये आप देख सकते हैं क्योंकि ये डिफरेंट कलर्स में है इसलिए ये ज़्यादा अच्छी लुक दे रहे हैं। और यहाँ पे मेरे पास ये रिक्वायर्ड था कि मैं सिंगल कलर में ये बनाऊँ, क्योंकि मेरे उस कार्डियन कार्डिगन के साथ ये कलर सूटेबल था, सिम, सिंपल वन बेसिक कलर, इसलिए मैंने इसके लिए ये पिंक कलर बनाया है। और इसी तरह से मैंने ये थ्री थ्री पॉम पॉम्स ऐड करके अपनी डोरी कंप्लीट की है। और किसी को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो काइंडली लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इंशाल्लाह मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।